दोस्तों लगबख सभी टीवी सीरियल्स देखते हैं और इन सीरियल्स में जो सबसे ज़्यादा इटरेक्टिव बात होती है वो होती हैं इन सीरियल्स की छोटी सी और चुलबुली क्यूटने से भरी चायल्ड आक्ट्रिस जो अपनी मासूम्य से दर्श्रकों को आकर्शित कर होती है और अपने मासूम अभीने से सभी का दिल जीट लेती हैं इसे तारीके से टीवी शोज में नजराने वाली कई बाल अभीनीत्रियों ने अपनी मासूम्य से सभी का दिल जीत लिया लेकिन आपको बता दें कि आप सभी की पसंदीदा बाल अभिनीत्रिया आप समय के साथ बहुत बड़ी हो गई है और बहुत बदल गई हैं क्यों उन्हें एक नजर में पहचान पाना काफे मुश्किल है इस लिए आज के इस वीडियो में हम आपको टीवी पर काम कर चुकी मशूर चाल्ड आक्ट्रोसे से मिलवाने जा रही हैं जिन्हें देखकर आप भी उन्हें पहचान नहीं पाएंगे तो आईए जानते हैं कि वो कौन से चाल्ड आक्ट्रोसे हैं नमबर वन पर नाम आता है अनुश्का सेन का सोनी सब के शो बालवीर में महर का किरदार निभा कर मशूर हुई अभी नीच्री अनुश्का सेन ने अपनी मासूमिय से सब को अपना दिवाना बनाया फिर भी उस समय वो केबल 10 साल की थी उन्होंने इस करदार को बहुत अच्छी तरह से निभाया इसके बाद उन्होंने जांसी की रानी और इंटेनेक वाला लवजर से शोज में भी काम किया और क्रेजी कुक कर फामिली से बॉलिवर्ड में अपनी पहचान बनाई लेकिन एक बाल कलाकार के रूप में अपना करियर शुरू करने वाली ये भी नहीं तरी आज बहुत बदल गई है आज अनुशका 17 साल की हो गई है और पहली की तुलना में बहुत ज़्यादा सुन्दर और स्टाइलिश नजरा आती है और आज कल अक्रस म्यूजिक विडियोज और अलबम्स में नजरा रही है वेल वर्फरंट की बात करें तो अनुशका सेन कलस टीवी के खत्रों के खिलाडी सीजन 11 में भी नजरा रही है दोस्तों किया आपको सेरियल में ये रिष्टा क्या कहलाता है कि नननी नायरा यद है वही चोटी नायरा के भूमिक निभाने वाली अभनेतरी अशनूर कोर है जो शो में चोटी नायरा के रूप में काफी प्यारी और खुबसूरत दिखाएं दी धी जिसके बाद उन्होंने एक बाल कलाकार के रूप में कई टीवी शोज में काम किया लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि बीते सालों में आक्टरस अशनूर कॉर भी काफी जादा बदल गई है शो में छोटी और क्यूट से दिखने वाली ये आक्टरस 17 साल की हो गई है और आज भी बेहत खुबसूरत नजर आती है साथ ही वो अभी भी अपने अभिने करियर को जाली रखे हुए है और इन दिनों वो म्यूजिक विडियोस में काम कर रही है तीवी इंडस्ट्री की पॉपलर सीरियल ये है महबते में रूही का क्यूट के दाने भाने वाली आक्टरस रूहानी का धवन ने अपनी क्यूटने से सीरियल में सभी को अपना दिवाना बना लिया था लेकिन आपको बता दें कि ये प्यारी रूही अब बहुत बदल गई है अब आक्ट्रस 13 साल की हो गई है और बहुत बड़ी नजर आती है बता दें कि इन सालों में रूहानी का और भी ज़ाद स्टालिश हो गई है इसलिए चाइल्ड आक्ट्रस अकसर मौडरन लुक में नजर आती है लेकिन फिलहाल अपनी पढ़ाई पर ध्यान दे रही है और आक्टिंग के दुनिया से काफी दूर है चनल जुबेर रह्मानी ने टीवी शो फुल्वा में एक बाल कलाकार के रूप में अपना करियर शुरू किया जो चोटी फुल्वा के रूप में सूच सलवार पहनी दिखाएं दी थी लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि इन बीते सालों में काफी कुछ बदल गया है अब आक्टिंग इस साल की हो गई हैं और दिखने में भी बेहत खुपसूरत और ग्लामरस नजर आती हैं वहीं आपको बता दें कि उन्होंने अपने अक्टिंग करियर को आज भी बरकर आ रखा है लेकिन अब वो टीवी शोज में नहीं बलकि म्यूजिक वीडियो में काम कर रही है अनन्या अगरवाल स्टापलस के शोव सिया के राम में माता सीता का बाल अफ़तार निभाने वाली आक्ट्रेस अनन्या अगरवाल ने परदे पर अपनी मासूमिय से सभी को अपना दिवाना बना लिया था लेकिन दोस्तों आपको बता दें कि ये बाल कलाकार भी आज बहुत ज़्यादा बदल गई हैं क्योंकि शोव में वो माता सीता के बाल अफ़तार में एक छोटी बच्ची थी जुसने लहंगा चोली और घुंगराले बाल से अपना गेट अप कम्प्लीट किया था लेकिन 17 सार के उम्र में वो छूटी लड़की नहीं बलकि काफी बड़ी हो गई हैं और काफी जादा बोल्ट लुक में भी नजर आती हैं आक्टरस अपनी ग्लामरस लुक और बोल्ट स्टायर को लेकर भी अक्सर सुर्खियों में रहती हैं आपको बता दें कि आज भी उन्होंने अपने अभीने करियर को जारी रखा है और हाल ही में वो लॉक जाओन की लव स्टोरी टीवी सीरियल में नजर आ चुकी हैं और इंदनों वो अपने आने वाले शो में भी काफी जादा बजी हैं नमब 6 रिमशेक नीरभर ये नैना देवी सीरियल में रिमशेक ने देवी की भूमिका में एक बाल का लकार की रूप में काम किया और वो देवी के अफ़तार में अपने शो में बहुत प्यारी भी नजर आई लेकिन दोस्तों आपको बता देएं कि आज आपकी ननी देवी बहुत जादा बड़ी हो गई है और 18 साल के उम्र पूरी कर चुकी है और बहुत जादा बदल भी गई है आज आपको बता दें कि आज भी वो अपना करियर जारी रखे हुए है और आप इसे लाइक कीजे और शेयर कीजे साथी टीवी इंडस्ट्री और बॉलिवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी ही चटपठी और मसालेदार खबरे जारने के लिए आप हमरे चनल को सब्सक्राइब करना बिलकुल न भूले